फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे पर्यावरण संरक्षण के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो हुए हैं हुए हैं और राष्ट्रीय संरक्षण के लिए जो कुछ भी हुए हैं उन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानेंगे पर्यावरण संरक्षण क्या होता है। तो पर्यावरण जो होता है, पर्यावरण का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है परिधन आवरण, मतलब हमारे चारों तरफ जो कुछ भी होता है वो हमारे पर्यावरण के अंतर्गत आता है। तो पर्यावरण संरक्षण के की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो पर्यावरण की देख रेख का जिम्मा मनुष्य पर होने के बावजूद भी पर्यावरण को सबसे ज़्यादा नुकसान मनुष्य से ही होता है। पर्यावरण संरक्षण के लिए राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय, ये तो बिल्कुल सही बात है। पर्यावरण का जो देख रेख का जिम्मा है वो मनुष्य पर ही है और मनुष्य को भी उससे, मनुष्य को ही उससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा भी है। लेकिन पर्यावरण को सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा खतरा भी किससे है? तो वो है मनुष्य से। और बहुत ज़्यादा ये सब पर्यावरण को नुकसान होने के कारण अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुए हैं। तो चलिए हम आज हम पढ़ेंगे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे राष्ट्रीय, उसके बाद हम आगे और भी चीज़ें पढ़ेंगे। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में सबसे पहला सम्मेलन जो हुआ था इसे हम कहते हैं मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन। ये हुआ कब था? तो ये हुआ था 1972 में और ये हुआ था स्वीडन के स्टॉकहोम शहर में और 5 जून 1972 को हुआ था। और इसीलिए हम 5 जून को पर्यावरण दिवस भी मनाते हैं, क्योंकि 5 जून को ही हमारा सबसे पहला जो है पर्यावरण के प्रति सबसे पहला सम्मेलन भी आयोजित हुआ था। और ये पर्यावरण संरक्षण के संबंध में ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहला ही प्रयास था। और इसमें एक सिद्धांत अपनाया गया जिसका नाम था सब एक ही पृथ्वी, इसका सिद्धांत अपनाया गया। फिर संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जिसे हम कहते हैं यूएनईपी, इसका भी गठन किया गया। कब किया गया? तो ये किया गया 5 जून को। और इसी सम्मेलन में 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाने का भी लक्ष्य रखा गया और तभी से पर्यावरण दिवस जो है वो 5 जून को मनाने जाने लगा। फिर हुआ हमारा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जिसे हम जो हुआ था उन्नीस सौ सत्तासी में। और ये हुआ क्यों था? तो ये ओजोन परत जो हमारे आ, होते हैं, ओजोन परत जो कि समताप मंडल मंडल में पाए जाते हैं, ओजोन परत जो कि हमें पराबैंगनी किरणें जो होती हैं सूर्य की, उससे हमें बचाती हैं। तो उसके संरक्षण उसमें क्षति आने लगी थी और उसके संरक्षण के लिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ था और यह 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था। और इसीलिए हम लोग 16 16 सितंबर को ओजोन परत ओजोन संरक्षण दिवस भी मनाते हैं।
फिर हुआ था रियो सम्मेलन। रियो सम्मेलन को हम प्रथम पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं, जो कि हुआ था 1992 में। और ये ब्राज़ील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में हुआ था और ये हुआ था तीन जून उन्नीस सौ बानवे को। और सतत विकास हेतु दस्तावेज दिया गया और इसमें एजेंडा 21 जारी किया गया। एजेंडा 21 क्या था? तो ये था 21 बिंदुओं पर 21 बिंदुओं पर बात की गई। और जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन, जिसको हम कहते हैं U N F C C C, इसकी स्थापना की गई। फिर हमारा हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल को हम Rio plus twenty, Rio plus five सम्मेलन भी कहते हैं या फिर पृथ्वी प्लस फाइव भी सम्मेलन कहते हैं। ये हुआ था 1997 में। और क्योटो जो है ये जापान के, जापान का शहर है। और क्योटो प्रोटोकॉल क्यों हुआ था और इसमें क्या किया गया था? तो इसमें ग्रीन हाउस जो गैसें हैं, जैसे कि सी एफ सी हो गया, ये सब जो हमारे फ्रिज वगैरह या फिर शीतकलक जो भी होते हैं उसमें से जो निकलते हैं ग्रीन हाउस गैसें जो होती हैं, इसके उत्सर्जन में कमी लाने के लिए और ग्लो और ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए ये प्रोटोकॉल आया था, जिसको हम क्योटो प्रोटोकॉल कहते हैं। फिर है हमारा जोहान्सबर्ग सम्मेलन। जोहान्सबर्ग सम्मेलन को हम रियो प्लस टेन भी कहते हैं और पृथ्वी प्लस टेन भी कहते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ बानवे में पहला हुआ था प्रथम पृथ्वी सम्मेलन और 10 साल बाद हुआ था 2002 में रियो प्लस टेन सम्मेलन। इसको द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है और इसमें सतत विकास पर विशेष बल दिया गया था। सतत विकास का सबसे पहला जिक्र तो प्रथम पृथ्वी सम्मेलन में ही किया गया था, लेकिन विशेष बल दिया गया था जोहान्सबर्ग मतलब रियो प्लस टेन सम्मेलन में, जो कि 2002 में हुआ था। फिर हुआ था रियो प्लस ट्वेंटी, जिसको हम कहते हैं पृथ्वी प्लस ट्वेंटी सम्मेलन, जो कि प्रथम पृथ्वी सम्मेलन के 20 साल बाद हुआ था और इसीलिए इसका नाम रियो प्लस ट्वेंटी भी पड़ा। ये हुआ था 2012 में और पृथ्वी सम्मेलन के 20 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में ये हुआ था और सतत विकास पर द फ्यूचर we want का मसौदा भी प्रस्तुत किया गया था। मतलब जो रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन था, इसमें द फ्यूचर we want का सम, मसौदा प्रस्तुत किया गया था और इसमें ग्रीन इकोनॉमी पर विशेष बल दिया गया था। तो फ्रेंड्स, ये हैं पर्यावरण संरक्षण के बारे में अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में शेयर करिए और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।